एक इंग्लिश ओफिजर चो डिस्टिंग जगा पर सवर कर रहा था वहाँ की लोकल लैंग्वेज सिखने के लिए उसे एक लटकी दी जाती है जो उसके साथ इंटिमेट होगी और उसे लैंग्वेज सिखाएगी प्रॉल्म दब आई जब उसे उससे प्यार हो गया अगर आपको वीडियो चलागता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट ज़रूर कर दीजेगा अब बिना किसी दरीके एक्स्प्लेशन स्टार्ट करते हैं हमारी स्टोरी स्टार्ट होती 1936 में उस वक्त इंगलंड पर बहुत सारे देशों पर राज था अगर किसी को भी कवर्मेंट जॉब करना था तो उनके एजुकेशन के लिए उन्हें रिमोट सी कंट्री में भेज दिया जाता था यहाँ पर वो सर्व करते थे जब वापस आ जाती है उसे वेलकम करने के लिए आया हुआ था जॉन को फिर हो उसके ऑफिसर के पास लेकर आता है जॉन के ऑफिसर का नाम है हेंडरी और हेंडरी बहुत सारे सालों से यहां रह रहा है हेंडरी उसे पुछता है कि तुम्हारे पास इतने सारे आप्शन थे तुम यही क्य किया था इन लोगों को एजुकेशन देना चाहते थे अपने फादर की विजन वो खुद कंप्लीट करना चाहता है हेंड्री उसे कहता है कि सक्सेस हो नहीं पाएगा यहां के लोग बहुत ही अलग है इनने एजुकेशन देकर कोई भी फाइदा नहीं क्या लोकल लोगों के ट जौन को ड्रिंग करना पड़ता है यह ड्रिंग एक बहुत ही ब्यूटिफुल लड़ की लेकर आई थी इसका नाम है सलीमा जो हमारी और एक मेंड गैरेक्टर है जौन में उसे देखा और उसे बहुत अच्छी लगी थी उन्होंने बहुत सारा ड्रिंग किया उसके बास सल बहुत असे उस आदमी का नाम में बदन सा है अगली सुपा जौन ने जो भी किया इसे वो बहुत ही इंबरस था आज हेंडरी अपने साथ सलीमा को लेकर आया था उसे कहता है कि यह तुमारी वाइफ की तरह सारे काम करेगी जौन को कुछ भी समझ नहीं आता तो उसे समझा रहता है यहां की लोकल लैंग्वेज समझना बहुत ही इंपोर्टेंट है और यहीं सीखने के लिए सलीमा तुमें हेल्प करेगी तुम उसके साथ इंटिमेट होगे और यहीं बेस्ट वे हैं लैंग्वेज सीखने का क्योंकि बहुत सारी से चलता रहा है जौन को यह सब ब गुसा आके और वहां से चला जाता है जौन ने जो भी कहा इस वज़े से सलीमा को भी उस पर गुसा आके इनकी एरिया के बॉर्डर में कुछ चैनीज लोग घुस कर आये थे और इनकी उनके साथ फाइट हुई है लोकल लोगों ने चैनीज लोग को तो मार डाला पर अब ले थे कि उन चैनीज लोग के सर तोड़ कर लिया आए जाए जाए जौन ने काम बिलंसाय को देता है और बिलंसाय ने मंकी के हेड लाए थे जौन ने पहचान भी नहीं पाया तो सब लोग उस पर बहुत अस्ते है जौन यहां न्यू है और उसे कोई भी सिरेसली लेता नह होता तो शेफ को लग रहा था कि य। जॉन को इस पर गूरभाओं जाता है उसने कहां व यह सब नहीं चलेखा उसमें गुस्य में सलीमा को भी fire कर दिया सलीमा भी गुस्य में भार निकल गे शेप जॉन को समझाता है कि अगर सलीमा घर पर चली के तो लोग समझेंगे कि वो बहुत ही अगली है उसका मजा गडाएंगे जॉन भी फिर सलीमा के पीछे पीचे गया वो गहता है हमारी country में ऐसा होता नहीं मैं ऐसे किसी के साथ intimate नहीं हो सकता उसे sorry कहता है और फिर से language signal try करना चाहता है सलीमा भी मान की Nixon में हम देखते हैं कि John कुछ काम के लिए Henry के घर पर आया हुआ था यही पर उसके wife एजी से मिलता है एजी उसे पुछती है तुमारी sleeping dictionary कैसी है सलीमा के profession को sleeping dictionary कहा जाता है एजी को इसके बारे में पता था तो उसे कुछ भी जादा फरक नहीं पड़ता यहाँ की tradition है तु उसने उसे accept कर लिया था रात में John और सलीमा एक ही room में अलग-अलग bed पर सोए सलीमा जौन से पुछती है कि अगर तुम किसी और के साथ intimate नहीं होते तो जब तुमारी शादी होगी तो तुमें कोई भी experience नहीं होगा जौन मजाग में गहता है कि मैं ज़रा classes कर लूँगा जौन उसे पुछता है कि तुमने मुझे choose क्यों किया सलीमा कहती है पाकिस सब लोगों से तुम बहुत अलग हो अगली दिन फिर से लोकल लोगों से मिलने के लिए जौन गया हुआ था वो अभी भी उसके कोई भी बात मान नहीं रहे वो कुछ बच्चों को बढ़ा रहा था और बैलनसाय को इसमें कोई भी पॉइंट नजर नहीं आता जौन उसे गहता है कि मैंने सुना कि तुम अंडर वाटर बहुत टाइम तक रह सकते हो तो उसके champion हो बैलनसाय कहता है कि हाँ तो जौन उसके साथ अब competition करना चाता था सारे लोग इसके लिए बहुत ही excited हो गए यह दोनों पानी में गए थोड़े टाइम बात बैलनसाय उपर आ गया और जौन अभी भी पानी के नीचे ही था वो लासली बाहर आया तो एक game जीच चुका था पर उसके पास oxygen cylinder है यहाँ के लोगों को oxygen cylinder के बारे में कुछ भी पता नहीं तो सब लोग उसे डर जाते है जौन ने बैलनसाय को हराया तो उसके सारी बाते मानने लग जाते है आज राज सलीमा जौन को चिल्डरन के बूग से पढ़ा रही थी जो लोरी सलीमा का रही थी जौन के फादर जब वो छोटा था तो यही उसे सुनाय करते थे सलीमा कहती है मेरे फादर भी यही मुझे सुनाते थे वो जब 4 साल की थी तब यह उनकी date हो गई थी यही language सिखते सिखते है उसे हाथ, नेक, इन सारे body organs के बारे में सिखा रही थी एक दूसरे को touch करने लग गया है और फिर intimate हो जाते है इसके बाद यह बार-बार intimate होने लग गया है एक रात intimate होने के बाद सलीमा यहाँ से जा रही थी जौन कहता है मेरे बेट पर ही सो जाओ सलीमा उसे कहती है कि हमारे tradition है दो लोग पास रात तक एक साथ उठे तो उन दोनों की engagement हो जाती है तो मेरे साथ engagement नहीं चाहते है अगली रात हेन्री ने जौन को अपनी घरबर बुलाया था हेन्री के बेटी अपना education कम्पलीट करकर इंगलंड से वापस आई थी ये सब एक साथ dinner कर रहे थे हेन्री के बेटी का नाम है सिसिल सिसिल इंगलंड में यही के local लोकों पर research कर रही थी वो बातों-बातों में कहती है यहाँ पर बहुत ही अजीब से tradition हुआ करते थे कोई new officer आया तो language सिखने के लिए सिर्फ एक tradition है जान कहता है कि उन दोनों में feelings develop हो सकती है जैसे उसे सलीमा के लिए हो रही थी हेन्री को यह बात बहुत ही गलत लगती है जान घर पर आया और सलीमा को गले लगा लेता है अरली दिन जान और सिसिल एक साथ थे सिसिल को सारे लोगों के बारे में और भी जानना था वो research कर रही थी तो इसी research के लिए जान उसे सारी जगा दिखा रहा था वो सब लोगों के photo भी ले रही थी वो सलीमा के साबने आई वो उसकी photo ले सलीमा को अच्छा नहीं लगता वो जॉन से कहती है कि इसे मना करो पर जॉन कुछ भी बोल नहीं पाया अचानक से रिवर के पास फ्लोट होते हुए कुछ लोग आया एक डेंजरेस बिमारी की वज़े से उनकी डेथ हो गई थी यह एक्चुल में हो क्या रहा है तो इसकी इन्वेस्टिकेशन करने के लिए जॉन अपने साथ कुछ लोग को लेकर चला जाता है उसके साथ बोलंस आय और सलीमा भी थी जाने से पहले एज़ी उसके पास आई वो कहती है मेरी बेटी बहुत ही एजुकेटर है वो यह बहुत ही अच्छी लड़की है और तुम उसके साथ खुश रहोगे तुम दोनों को शादी कर लेनी चाहिए जान को यह बहुत ही अजीब लगा वो कुछ रिस्पॉंस दे नहीं रहा था तो आज़ी कहती है यह जल्दी से इसके लिए हा कहे दो इस वज़े से सलीमा उस पर बहुत ही गुस्सा थी उससे कहती है तुम भी बाकियों की तरह ही हो जान उसे पूशता है क्या मेरे साथ कुछ अलग नहीं था क्या हमारी रिलेशन्शिप कुछ भी अलग नहीं सलीमा कहती कि नहीं मैं सिर्फ तुमारे साथ इंटिमेट होती हूँ जान समझ गया कि उस पर वो गुस्सा है अगले दिन ये सब उस बिमारी को इन्वेस्टिकेशन करने के लिए जगा पर पहुचे यहाँ पर और और भी लोगों की बिमार पढ़कर डेथ हुई थी जान कुछ भी समझ नहीं पाता कि इस सब के पीछे का रिसन क्या है तो भी एक आदमी ने उस पर हमला कर दिया बिलन साही ने उसे देख लिया था तो जान को बचा लेता है यह दोनों फिर उस आदमी का पीछा करते है उन्होंने देखा कि बहुत सारे लोग वहाँ पर सिल्वर की माइनिंग कर रहे थे जान समझ गया कि इस बिमारी की बीचे यही लोग होंगे वो जब वापस आये तो सलीमा भी बिमार पढ़ चुकी थी जौनने इस बसोजा तो रिलाइस करता है कि सलीमा ने राइस खाया था अगर सब लोग मर जाएंगे तो उनकी माइनिंग के बारे में किसी को भी पता नहीं चलेगा यही राइस सलीमा ने भी खाया था पर यह सलो पोईजन है तो उससे कुझ भी नहीं होगा पर जो लोग हमेशा से इसे खाते आ रहे हैं, उनकी डेथ हो जाती है अब यहाँ के जो लोकल लोग थे, यह बहुत ही डेंजरस है अगर उनने इसके बारे में पता चलेगा, तो सारे लोग को मार डालेंगे बोलन साय जोन से भुषता है, कि क्या मुझे इनने सब कुछ सच बता देना चाहिए जो उन लोगों ने किया, वो बहुत ही गलत था इस वज़े से जोन भी उन्हें मारने के ओर्डर दे देता है जोन ने रियलाइस किया, कि सलीमा बिमार थी, तो उसके लिए बहुत ही वरीट था वो उसके बिना जी नहीं सकता, उसे ऐसा बात कहे देता है उसने उसे मैरेज के लिए प्रोपोस किया सलीमा कहती है, हमें कोई भी अलाउड नहीं करेगा, यह बहुत ही हार्ट होगा जोन गहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है, लोग हमें समझ लेंगे जोन ने सलीमा के बारे में जब हेंडरी से बात कि, तो हेंडरी उस पर बहुत ही गुसा हो गया था वो गैता है ऐसा कुछ भी allowed नहीं यह हमारी government को disrespect होगी John Salima को जाने नहीं दे सकता इसा बात A.G. ने सुने A.G. ने उसे कहा कि Salima तुम्हारी पास थे अब तुम आगे बढ़ो Henry उसे एक offer देता है कहता है तुम अब फिर से England जाओगे वाबर शादी करोगे और फिर अगर तुम्हें लगा तुम फिर से वाबस आ सकते हो पर अगर तुमने offer नहीं ली तो उन miners को मारने के लिए मैं हमेशा के लिए तुम्हें जेल में डाल दूँगा इसी के parallel में Salima को भी blackmail किया जाता है अगर उसने जॉन को जाने नहीं दिया तो बोलंसाय को लोग मार डालेंगे बोलंसाय के फादर Salima को request करते है Salima मानती नहीं तो उसे केज में डाल दिया गया था जॉन भागते भागते उसके पास आया Salima उससे गहती है मैंने तुमसे कहा था यह सब possible नहीं हेंडरी Salima और जॉन को last chance देता है अगर वो बाने नहीं तो इन दोनों को जेल में डाल दिया जाएगा Salima जॉन को जेल में नहीं देखना जाती तो कहती है कि अब मैं इसे कभी भी नहीं मिलोंगी Salima ने भी जॉन को जाने के लिए कहा इसके बाद हम देखते हैं कि डारेकली एक साल बीच चुका था जॉन की सिसिल के साथ शादी हो चुकी है इनकी वेडिंग नाइट पर सिसिल जॉन से भूशती है या तुम्हारी कोई sleeping beauty थी जॉन उसे सच कहता है पर सिसिल को इससे कुछ भी फरक नहीं पड़ता जॉन ने उसे खुद प्रपोस किया था अब एक साल हो चुका था तो जॉन ने फिर जे डिसाइड किया कि हो उसी जगा पर जाएगा वहाँ अने बर इन्हें welcome किया जाता है अब वहाँ के सारे बच्चों को जॉन पढ़ाने वाला था सब लोग जॉन को welcome करते हैं रात में इने movie दिखाय जाती है पर इन सब लोगों में जॉन सिप सलीमा को धून रहा था ये बात सिसिल ने notice किये वो जॉन के साथ रात में intimate होना चाहती थी पर इस thought को shake नहीं कर पाती उससे कहती है मुझे तुमारे और सलीमा के बारे में सब कुछ पता है उसके अब शादी हो चुकी है उसे एक बेटा है वो अपनी life में खुश है सिसिल भी चाहती थी जॉन उसके साथ खुश रहे जॉन उसे अशूर करता है कि उसके साथ खुश है अगली दिन जॉन अपने old घर को देखने के लिए गया वहाँ पर एक और officer है उसकी और कोई sleeping dictionary इस officer का नाम था नेविल जॉन ने notice कि नेविल ने अपने sleeping dictionary को बहुत मारा है जॉन को इस बात पर बहुत गुसा है उसने नेविल को धमकी दी कि अगर तुमने face से उसके साथ ऐसा किया उसे मारा तो राद में तुम्हारा private part काट देगी सिसिल और जॉन जब से यहाँ है तो एजी उनका observation कर रही थी उसे लगता है कि सिसिल और जॉन के बीच में उनकी relationship उतनी अच्छी नहीं यह सब वो जब बात कर रही थी तब ही जॉन ने यह सब सुन लिया वो अंदर आकर सिसिल को किस कर लेता है उसने एजी को जाने के लिए कहा एक दिन जॉन जब रिवर के बास था तो उसने सलीमा उसके बेटे को देखा सलीमा का बेटा वाइट है इसका मतलब है वो उसका ही बेटा है उसे बहुत ही शौग लगा अब वो सलीमा से मिलना चाता था अपने शेफ से बात करता है क्या हमारी meeting arrange कर वाओ शेफ ने औरेड़ी सलीमा से बात की थी वो सलीमा जौन से कुछ भी बात नहीं करना चाती है एक जगा अबर जूट बोलकर सलीमा को बुलवाया जाता है जौन सलीमा से कहता है कि वो मेरा बेटा है मुझे उससे मिलना चाहिए सलीमा कहती है अगर लोगों ने हमें एक साथ देख लिया तो हमें मार डालेंगे जौन कहता है कि प्लीज मुझे थोड़े टाइम मिलने दो वो अपने बेटे से मिला उसके फादर उसे जो लोरी सुनाते थे यही लोरी अपने बेटे को उसने सुनाई अगली दिन अपने बेटे के लिए वो एक टॉय बना रहा था इस बात को लेकर उसने जौन को कंफरंट किया तो उससे सब को समझ में आ गया जी कहती है मेरे हस्बन हेंरी की पे एक स्लीबिंग डिशनोरी थी मैं डरती थी कि उसके पास फिर से वापस चला जाएगा इसी वज़े से उसके साथ ही मैं 30 साल रही यही चीज में मेरी बेटी के साथ नहीं होने दूँगी उसे सलीमा के साथ कुछ भी रिलेशनशिप नहीं रखने के लिए वाण करती है जौन इस बात को सिरेसली लेता नहीं वो अब सलीमा और अपने बेटी के साथ टाइम स्पैंट करने लग गया था यह बात जब बोलन साय को पता चली तो बहुत ही जेलस हो जाता है एक राद उसे मारने के लिए उसके घर पर पोश गया जौन की निन खुल गई थी तो बच जाता है अब यह इंसिडेंट बहुत ही सीरियस है Hendry कहता है अब हमें बुलन साय को मारना पड़ेगा Salima तुम्हारी पास थी तुमिं उसे जाने देना चाहिए था John कहता है कि अगर तुम्हारी ऐसे ही और कोई डूटर होती तो क्या तुम उसे जाने देते हैं Hendry ने कहा यही सही होता ये बोलते होए वो सलीमा को देख रहा था इसका मतलब है सलीमा हेंडरी की बेटी है हेंडरी अपनी वाइफ की वज़े से सलीमा को कभे भी अपना नहीं पाया अब नेकसिन में बोलंसाय को पकड़ कर ले आ जाता है हेंडरी के कहने पर हेंडरी के फोस में जॉन को बोलन साय को डेट की सजा दिनी पड़ी, वो अगली दिन बोलन साय को हैंक करने वाले थे, पर बोलन साय नहीं एक बार जॉन की जान बचाई थी, रात में जाकर उसे छुड़ा लेता है, कहता है यहाँ से दूर भाग जाओ, रात में सलीमा भी उसे मिलने के लाई, जॉन कहता है, अगर हमें एक साथ रहना है, तो यहाँ से हमें भाग जाना पड़ेगा, उन्होंने भागने के लिए एक डेट डिसाइड की, हेंडरी जॉन पर इस बात से बहुत गुसा था, जॉन को सबख सिखाने के लिए एजी, सलीमा को नेविल के पास जाने के लिए के लिए कहती है, एज उसकी स्लिपिंग डिक्ष्णरी, उसे ब्लैकमेल कर रही थी, कि अगर सलीमा ने ऐसा नहीं किया, तो उसे जेल में डाल देगी, अब आज रात ये दोनों भागने वाले थे, पर इससे पहले ही, शाम में सिसिल जॉन से बात करती है, कहती कि मैं प्रिग्नन्ट हू, वो आज बहुत ही खुश थी, और जॉन बहुत ही ज़ादा कन्फियूस्ट हो किया, कि अब उसे क्या करना चाहिए, रात में जब सलीमा और नेविल अकेले थे, तो नेविल सलीमा को जबरदस्ती करने लग गया, सलीमा ने नेविल को बहुत मारा, फाइनली वहाँ के शेव की मदद से वो नेविल को मार डालती है, अगर वो ऐसा नहीं करती, तो नेविल उसे बहुत मारता, और कभी भी जाने नहीं देता इसी के पैललल में जॉन अब एक लेटर लिख रहा था सिसिल की वज़े से वो उसके साथ नहीं जा सकता पर यह सब बात सिसिल को पता चल गई यह लेटर वो पढ़ती है उसे वो बात करती है उसने कहा यह मेरी मदर डरती थी इसी वज़े से वो हमेशा मेरे फादर के साथ रही वो दोनों कभी भी पूरी तरीके से खुश नहीं रह पाए मैं देख सकती हूँ कि मैं तुमारी फर्स चोइस नहीं तुम मुझे अभी भी उतनी प्रायोरिटी नहीं देते सलीमा हमेशा के लिए तुमारी फर्स लव है तुम्हें उसके पास ही जाना चाहिए मैं किसी ऐसे आदमी के साथ नहीं रहना चाहती जो पूरी तरीके से मुझे प्यार नहीं करता सिजिल होफ फूल थी कि उसे भी और कोई मिल जाएका वो जौन को जाने देती है घर पर जो भी सब चल रहा था इस वज़े से ओ लेट हो गया सलीमा को लगा कि आज रात भी जौन नहीं आया वो बहुत ही हार ब्रोकन हो गई जौन उनकी जगा पर लेट पोचता है पर सलीमा को ढून नहीं बाता जौन का शेफ फ्रेंड जौन के लिए सलीमा पर नज़र रख रहा था वो कहता है सलीमा अभी भी यही है सलीमा ने निविल को मार दिया तो उसके मर्डर के लिए हेंडरी सलीमा को ढून रहा था वो उसे ढून तो लेता है पर जाते जाते अपनी गन उसने सलीमा को दे दी उसकी बेटी है और कभी भी उसके लिए बुरा नहीं चाहता सलीमा भी उसे गले लगा लेती है उसे हमेशा से पता था कि हेंडरी उसके फादर है हेंडरी जब घर पर आय तो एजी उस पर बहुत गुस्सा थी कहती है कि तुम कुछ भी करने नहीं वाले हेंडरी कहता है मैं मेरी बेटीयों के लिए हमेशा सही बात चाहता हूँ वो इस सारी बात को दबा देगा यहां में पता चलता है कि नेविल अभी भी जिन्दा है वो सिर्फ इंजोर हो गया था अब ऐसी बहुत ही गुसा थी तो उसने जाकर नेविल को और दी जाओ और सलीमा और जॉन को मार डालो जॉन ने हर जगा पर सलीमा को ढूंडा पर फाइनली उसे ढूंडी लेता है यह दोनों एक दुसरे को मिलकर बहुत ही खुश थे तब ही नेविल उनके पास आ गया उसके पास गंद थी उसने जॉन को हटकड़य पहना दी वो सलीमा के साथ जबरदस्ती करने लग गया तब ही अचानक से कुछ आदिवासी लोग वहावर पहुश गये यह वही लोग है जिनको मरने से जॉन ने बचाया था उन्होंने नेविल को मार कर इन दोनों को बचा लिया सलीमा जॉन से कहती है अगर तुम मेरे साथ रहे तो तुम कभी भी वापस नहीं चापाओगे तुम्हें यही इन जंगलों में रहना पड़ेगा जॉन कहता है मैं मेरी फैमिली के साथ हू मुझे किसी भी चीस की जरूरत नहीं यह तीनों एक साथ बहुत ही खुश थे इससे मुमेंट पर यह मुवी एंड हो जाती है अगर आपको एक्स्प्लेंशन अच्छा लगा तो प्लीज इसे लाइक कर दीजएगा प्लीज इस चानल को सब्सक्राइब कर दीजए और बेल नुटिवेशन आइकों दाउने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक निमुवी के साथ तबते के लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखे